हेलो बच्चों, आज जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, उसका टाइटिल है प्रेम की कसोटी गईयों के दिन थे, सूरज भगवान गुस्सा होकर मानो आग की वर्शासी कर रहे थे जीव जन्तु सभी इस वीशन गर्मी से परिशान थे परिशान मन्नू चीटी भी थी, पर वह सुभा से लगातार काम कर रही थी इस भहेंकर गर्मी के बाद निश्चित रूप से वर्शा होने वाली थी मन्नू के बिल का सारा राशन समाप्त हो चुका था अचानक ही एक सप्ताह के लिए उसके यहां खूप सी महमान चीटियां जो आ गई थी उनका सत्कार तो करना ही था महमानों के आते ही सारी चीटियां राशन इकठा करने के लिए जुट पड़ी थी यही कारण था कर्मी में उनके सारा दिन काम करने का एक दिन मन्नू कारे करते करते अचानक बेहोश हो गई नजाने वह कितनी दिर तक ऐसे ही पड़ी रही हो सकता है उसे मरी समझ कर कोई खाही जाता और सहसा ही एक मदुमक्खी की निगाह उस पर पड़ गई उसने देखा कि सांस चल रही है मदुमक्खी पल भर में समझ गई कि गर्मी के कारण चीटी बेहोश हो गई है वह सुबे से ही उसे लगातार काम करते हुए देख रही थी मदुमक्खी थी बड़ी दयालू वह जट से गई और अपनी सूर में पानी भर लाई चीटी के मुँ में वह बार-बार पानी डालने लगी थोड़ी देर में मन्नु को होश भी आ गया आखे खुली तो उसने देखा कि उसके सिरहाने एक मदुमक्खी बैठी है वही पानी पिला रही है कृतग्यता से मन्नु की आखों में आसू भराए मदुमक्खी का हाथ अपने हाथ में पकड़ कर वह बोली वहीन तुमने मुझ अपरिचित की सहायता की है प्राणों की रक्षा की है मैं हुड़दे से तुम्हारे इकृतग्य हूँ दत पगली हदते हुए मदुमक्खी कहने लगी दुखियों की सेवा सहायता तो सभी को करनी चाहिए उसमें परिचय परिचय का भेद कैसा जो दीन दुखी असहाय को सामने देख कर भी उसकी सहायता करने से जिज़कता है पहले परिचय परिचय की रिष्टे डूनता है वह नीच है, दुष्ट है मदुमक्खी के उचे विचार सुनकर चीटी गदगद हो गई वह कहने लगी बहीं सदा ही तुमारे या सद विचार बने रहें तुम ऐसे ही सदा वीडितों की साहता करती रहो अभी तुम ठकी हुई हो, जादा मत बोलो ऐसा कहकर मदुमक्खी ने चीटी को चुप करा दिया फिर वह थोड़ा सा शहद उसे देते हुए बोली लो, जपटी से खा लो, जल्दी ही ठीक हो जाओगी मन्नु चीटी प्रसन्नता और कृतक के तासे भर उठी उसने धीरे धीरे शहद खाया वह बड़ा ही मीठा और स्वादिष्ट था उसे खा कर मन्नु जल्दी ही स्वस्त हो उठी फिर मन में कुछ सोचते हुए वह मदुमक्खी से बोली पहिन, क्या आज से तुम मेरी मित्र बनोगी? मदुमक्खी स्वेम ही मन्नु से उसके इश्च्रम से बड़ी प्रभाविद थी और उसे मित्र बनाना चाहती थी वह अच्छी दर्ण जानती थी कि हम जैसे वेक्तियों के साथ रहते हैं दीरे दीरे वैसे ही बनते चले जाते हैं इसलिए सदा अच्छे व्यक्तियों को ही मित्र बनाना चाहिए। वह हस्ते हुए बोली, बनेंगे क्या बनी गए? चलो इसी उपलक्ष में तुम्हारी दावत हो जाए। और हाँ, अपना नाम तो बताना ही भूल गई, मुझे रानी कहते हैं। मन्नु के बहुते रहे, नाना करने पर भी रानी नाम की वह मदुमक्षी उसे अपने छत्ते पर ले गई। वहाँ अनेक मदुमक्षियों ने उसका स्वागत किया, चलते समय उन्होंने मन्नु को धेर सा शहत दिया। अब मन्नु और रानी नित्प्रती मिलती थी, उनकी मित्रता धीरे धीरे घनिष्ट होती चली जा रही थी। विर्नी संकोज एक दूसरे से अपने सुक दुख की बातें करती, एक दूसरे से सलाह लेती, सच्चा मित्र सही सलाह देकर मित्र का उपहार ही करता है। रानी प्राया ही मन्नू को रोज शेहद ला कर देती, ताजा और स्वादिष्ट शेहद, मन्नू को रोज रोज शेहद लेते शरम आने लगी, पर रानी तुम्हें मेरी कसम, बहन यह तो तुम्हें लेना ही होगा, ऐसा कहकर उसे शेहद खिला ही देती, एक दिन मन्नू ने कहा तुम तो रोज रोज ही मुझे शैद खिलाती हो और मैं तुमें कुछ भी नहीं दे पाती, याया अच्छा लगता है रानी कमभीर होते हुए बोली देखो बेन, मित्रता व्यापार नहीं होती तुम मुझे सच्चे हृदय से प्यार करती हो, वही मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्दी है घबराती क्यों हो, कभी तो समय आएगा ही, जब तुमें मेरे लिए कुछ करने का अवसर मिलेगा इन छोटी-छोटी चीजों के लेन-नेन में बला क्या रखा है और जल्द ही वह अवसर भी आ गया एक दिन संध्या के जुटपुटे में ठकी हुई मन्नू पेड के नीचे विश्राम कर रही थी उसी पेड पर रानी का चट्ता था कुछी देर बाद मन्नू ने रेखा कि वहाँ दो आदमी आकर खड़े हुए है उनके हाथ में डंडे थे वे बार-बार रानी के चट्ते की और इशारा करके कुछ कह रहे थे मन्नू पल भर में ही सारी बाते समझ गई वह वहाँ से तुरंत तेजी से दोड़ी और अपनी पूरी सेना बुला लाई तब तक वे दोनों आदमी पेड़ पर चड़ चुके थे और छट्ता तोड नहीं वाले थे सेंकणों चीटियां उन आदमियों के शरीर पर चड़ चड़ कर जोरों से काटने लगी वे उचल कूत करके तंग आ गए पर चीटियां थी कि उनके शरीर पर यहां वहां लगातार चड़ ही चली जा रही थी अरे बापरे चीटियों ने हमें घेर लिया है यहां हम कहां आकर फच गए हैं कहकर वे दोनों आदमी अपना अपना शरीर ज़ाड़ते हुए वहां से कूत पड़े आदमीयों की चीख पुकार से तब तक रानी और उसकी मधुमक्खियां भी जाक गई थी फिक सभी की सभी उना आदमीयों पर तूट पड़ी मन्नू ने उन्हें सारी बात बता दी थी मधुमक्खियों ने उन मनिश्यों को खूब काटा और दूर तक पीछा किया जिससे वे वहां दुबारा आने की बात सोच भी ना सके संकट की इस्थिती दूर हो जाने पर रानी ने मन्नू को गले लगा लिया फिर चैन से बैट कर उसने मन्नू से सारी बातें पता की मन्नू और उसकी सहेलियों ने अपने प्रान संकट में डाल कर भी मदुमक्यों की रक्षा की थी रानी और दूसरी मदुमक्यों ने उनका बहुत बहुत आभार माना फिर रानी ने सभी चीटियों को शहद की जोड़दार दावत खिलाई रानी हस कर मन्नू से पुछने लगी कोहो अब तो तुम्हें हमारे लिए जी भर कर कुछ करने का अफसर मिल गया ना तुम तो रोज-रोज इसी चिंता में दुबली हुई जा रही थी रानी की इसी बात पर सभी चीटियां और मधुमक्खिया भी हस पड़ी तभी एक बुड़ी मधुमक्खी कहने लगी बेटी सच्चे मित्र से सहायता मांगनी नहीं पड़ती वह तो सहायता के अवसर ढूनता रहता है और बिना कहे ही मित्र की सहायता करता है मधुमक्खियों की रानी उसकी बात का समर्थन करते हुए बोली हाँ कौकी, खीकी कहती हो तुम इसके विप्रीत दिखावटी मित्रता वाला जूठा मित्र तो सहायता का अवसर देखकर म्यू छुपा लेता है मित्र की विपत्ति की बात जान कर भी वह ऐसे दिखता है जैसे उसे कुछ पता ही नहीं है ओ, संकट की घड़ी में ही तो हम अपने मित्र, परचित और संबन्दियों की परक कर पाते हैं एक मदुमक्की कंभीरता पूर्वक बोली, रानी मदुमक्की फिर कहने लगी त्याग और बलिदान ही प्रेम की कसोटी है, हमारे इसने ही जन हमें कितना चाहते हैं इसका पता इस बात से लगाया जा सकता है, कि वे हमारे लिए कितना कश्ट सहने को, कितना त्याग करने को तयार रहते हैं मन्नु बहिन, हम सब धन्ने हैं, जो तुम्हारा और तुम्हारे माध्यम से तुम्हारी सभी बहिनों का सच्चा इसने हैं पा सके रानी अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाई थी कि सारी मदुमक्यों ने सिर हिला हिला कर जोरों से पंक पड़पड़ा पड़पड़ा कर उसकी बात का समर्थन किया विनैसे सिर जुका कर मन्नु बोली ओह यह तो हमारा कर्तव्य था क्या हम आपके लिए इतना भी नहीं करते इस पर रानी कहने लगी संकट की घड़ी ने हमारी मित्रता को और अधिक निखार दिया है फिर से एक बार सभी मदुमक्यों ने कृतगिता व्यक्त की और मन्नु तथा उसकी सहेलियों की प्रशंसा करते हुए वे अपने छटे की ओर बढ़ चली तो बच्चों इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा दूसरों की सहायता करने के लिए तक पर रहना चाहिए यही हमारा करतव्य है और यही मानवता की सबसे बड़ी कसोटी है फुक के बाई